दिल्ली में बड़ी संख्या में किसान नए कानून में सुधार शामिल करने के लिए आंदोलन कर रहे हैं। केंद्र सरकार द्वारा पारित विधेयक में आवश्यक वस्तु अधिनियम अनुबंध कृषि अनुबंध बिल को निरस्त करने का आह्वान हिंगनघाट में भी किया गया। दिल्ली में किसान केंद्र सरकार द्वारा किसानों के लिए शुरू किए गए नए कानून का विरोध कर रहे हैं। इस किसान आंदोलन के समर्थन में राष्ट्रीय किसान महासंघ के साथ विभिन्न संगठन हिंगनघाट में एक साथ आए और एक धरना दिया गया और नंदोरी चौक में विरोध प्रदर्शन किया गया। दिल्ली में बड़ी संख्या में किसान नए कानून में सुधार को शामिल करने के लिए आंदोलन कर रहे हैं। केंद्र सरकार द्वारा पारित विधेयक में आवश्यक वस्तु अधिनियम अनुबंध कृषि अनुबंध बिल को निरस्त करने का आह्वान किया गया। राष्ट्रीय किसान महासंघ, राष्ट्रवादी कांग्रेस, कांग्रेस, शिवसेना, विदर्भ विकास अघाड़ी, भारत मुक्ति मोर्चा, बामसेफ, राज्य ग्राम सेना ने आंदोलन में भाग लिया था। आंदोलन में कहा गया कि किसानों को सभी क्षेत्र में शक्ति प्राप्त करने की आवश्यकता है। नागरिकों ने इस आंदोलन से लड़ने के लिए आगे आने की जरूरत है। किसान रहेंगे तो देश रहेगा, यह अपील की गई। साथ ही मुसीबत में पड़े किसानों की मदद करनी चाहिए, ऐसा भी कहा गया। पिछली सरकार को हटाने और इस नई सरकार को लाने के पीछे उद्देश्य पूंजीपतियों को लाभ पहुंचाना है। इस वक्त राष्ट्रवादी के सुधीर कोठारी, आफ्ताब खान, शकील अहमद, कांग्रेस के पंडरी कापसे, मंगला ठक, इकबाल पहलवान, शिवसेना के राजू खुपसरे, राष्ट्रीय किसान महासंघ अनिल जावेद, ग्राम राज्य ग्राम सेना के अनिल भोगांडे, इन नेता के साथ महिला और कार्यकर्ता उपस्थित थे। हिंगनघाट से रवि नौरकर की रिपोर्ट, INBCN news nagpur.